अगर मैं कहूं आपके ग्रहों की जुबान है, आपके ग्रहों के पास एक भाषा है और आपके ग्रह हमेशा आपसे संवाद करते हैं, आपको कुछ ना कुछ मैसेज देते हैं, तो आप कहेंगे ये कैसे संभव है? ये संभव है, ये होता है, सभी के साथ होता है। आपके ग्रहों की भाषा है आपके घर का vastu, आपके घर के अंदर का जो भी इंटीरियर है, आपका घर का जो स्ट्रक्चर है, ये आपके कुंडली के ग्रहों की जुबान है, उनकी वाणी है। ज़रूरत है इस भाषा को सीखने की, इस भाषा को समझने की। आज के वीडियो में हम यही चर्चा करने वाले हैं कि इस भाषा को कैसे समझा जाए, आपके घर के vastu के थ्रू अपनी कुंडली के ग्रहों को कैसे देखा जाए, किस तरह से ये जान लिया जाए कि आपके ग्रह आपसे क्या कहना चाहते हैं, किस तरह से ये जान लिया जाए कि क्या आपके ग्रह सच में खराब तो नहीं हो रहे हैं। देखिए, ग्रह खराब कैसे होते हैं? ये ग्रह खराब होते हैं जब जीवन में कोई ना कोई मुश्किल आ जाए। कितना अच्छा हो कि मुश्किल के आने से पहले ही हमें पता चल जाए कि ये मुश्किल आ सकती है, इसलिए इसको अभी से ठीक कर लिया जाना चाहिए। तो आइए जानते हैं कि किस तरह से ग्रहों की भाषा को समझा जा सकता है। नमस्ते, मेरा नाम है योगेश शर्मा, स्वागत है आपका happy life with Yogesh Sharma में। दोस्तों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक विनम्र निवेदन कि अगर अभी तक आपने अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल बटन दबाना ना भूलिएगा। ये मैं कहने के लिए नहीं कहता हूं, प्लीज अगर आप देख के आगे बढ़ जाते हैं ना तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि ये मेरे लिए फ्यूल है, ये मेरे लिए मोटिवेशन है आपके लिए हमेशा नया कंटेंट लाने के लिए। तो ग्रहों की भाषा की बात हो रही थी। आपके घर की एक एक चीज जो है ना, ये ग्रहों से जुड़ी हुई है। मुख्य द्वार हो, बेडरूम हो, किचन हो, सीढ़ियां हो, आपके घर का इंटीरियर हो, चार दीवारी हो, फर्श हो या बैकयार्ड हो, हर चीज आपके ग्रह किसी ना किसी ग्रह से जुड़ी हुई है। कोई एक चीज खराब होती है ना, वो ये सूचक होती है कि फलाना ग्रह अब खराब हो रहा है, संभल जाइए, नहीं तो इस ग्रह की कोई ना कोई बड़ी ट्रबल पीछे पीछे आ रही है। संभल जाएंगे तो वो ट्रबल जो है तलवार की सुई बन जाएगी। ये होती है ग्रहों की भाषा। अब किस तरह से जानें? सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट चीज, आपका घर कौन सा मुखी है? साउथ फेसिंग है, नॉर्थ फेसिंग है, ईस्ट फेसिंग है के वेस्ट फेसिंग है। हर ग्रह एक ना एक दिशा से जुड़ा हुआ है और हर दिशा जो है आपके घर की कोई ना कोई तो दिशा फेसिंग होगी ना। अब जिनकी कुंडली में मंगल बहुत अच्छे होते हैं, मंगल की दिशा कौन सी है? साउथ। अब मंगल अच्छे वाले लोग साउथ फेसिंग घर में जाएंगे तो ये घर उनके लिए तरक्की का एक फैक्ट्री बन जाएगा, मशीन बन जाएगा तरक्की करवाने वाली। लेकिन मंगल खराब होंगे, साउथ फेसिंग घर जो है ये बहुत सारे लोगों को सूट नहीं करेगा, हंड्रेड परसेंट लोगों को सूट नहीं करेगा अगर कुंडली में मंगल खराब होंगे। Mangal south facing, Budh north facing, Surya east facing, Shani west facing. तो आपकी कुंडली में शनि खराब है तो वेस्ट फेसिंग घर मना है, बुध खराब है तो आपको नॉर्थ फेसिंग घर मना है, सूर्य खराब है तो पूर्वमुखी घर आपके लिए अवनति का, जीवन में परेशानियों का कारण बनेगा।
तो इस तरह से आपके घर का जो मुख्य द्वार है ना, वो सीधे सीधे आपके प्लेनेट की स्ट्रेंथ से जुड़ा हुआ है। अगर आप घर खरीदना चाहते हैं, कौन सा फेसिंग लें, तो आपको चारों ग्रह मैंने बता दिए। आप देख लीजिए आपके बर्थ चार्ट का जो ग्रह सबसे अच्छा है वो फेसिंग घर अगर आप ढूंढ लेंगे तो ये आपके जीवन का टर्निंग पॉइंट साबित हो सकता है, जीवन में तरक्की करने के लिए, आगे बढ़ने के लिए। अब घर के अंदर चलते हैं तो सीढ़ियां आती हैं। सीढ़ियां सीधे सीधे बुध का रूप है। अगर सीढ़ियों के नीचे कोई खराबी है तो ये आप एक तरह से समझ लीजिए, खराबी क्या, आप सीढ़ियों के नीचे टॉयलेट हो सकता है, सीढ़ियों के नीचे स्टोरेज हो सकती है, सीढ़ियों के नीचे कुछ कबाड़ ठूसा हुआ हो सकता है। तो ये कबाड़ या टॉयलेट जो होते हैं ये राहु का रूप होते हैं। अब आपने अगर सीढ़ियों के नीचे ये चीजें दे दी तो आपने सीधे सीधे अपने बुध को राहु के द्वारा खराब कर दिया। अब जीवन में बुध की जितनी भी चीजें होंगी वो खराब होती रहेंगी आपकी लाइफ में। बुध क्या है? आपकी बेटी बुध है, बहन बुध है, बुआ बुध है, बुध के रिश्तेदार हो गए। जो आपके टीथ हैं या आपकी नसें हैं वो बुध हैं। व्यापारियों के लिए व्यापार बुध है, ओरेटर के लिए उसकी जो बोलने चालने की कला है वो बुध है। आप ढंग से कम्युनिकेट कर पाते हैं वो बुध है। अब देखिए एक बुध के साथ जीवन के कितने एट्रीब्यूट जुड़े हुए हैं और सारे एट्रीब्यूट आपकी सीढ़ियों पे आके खत्म हो रहे थे। आप चाहे पन्ना पहनते रहिए, आप चाहे बुद्ध के दान करते रहिए, सीढ़ियों के नीचे ये कलेश अगर है तो बुध आपके कभी सही हो ही नहीं सकते। तो अब आपको रीजन पता चल जाएगा कि ग्रह तो दरअसल सीढ़ियों के द्वारा आपसे कुछ कहना चाह रहे थे, लेकिन आपने ये भाषा समझी ही नहीं। अब सीढ़ियों को छोड़ के रसोई की तरफ आते हैं। रसोई की आग कहा जाता है मंगल होते हैं। अब अगर किचन में गंदगी है तो मंगल खराब, किचन घर में किसी गलत दिशा में है, अब मंगल चाहे आपकी कुंडली में उच्च के भी रहेंगे तो भी नतीजा नहीं दे पाएंगे। आपकी किचन में अगर रंगों का तालमेल भी गलत है तो यह भी मंगल को बीमार करेगा। अब मंगल खराब होंगे तो कोई भी काम ना आपका जीवन में ढंग से शुरू हो पाएगा, ना जीवन में कोई मंगल कार्य हो पाएगा, ना ही जीवन में किसी काम की कॉन्टिन्यूटी चलेगी और ना ही कोई काम आपका प्रॉपरली फिनिश हो पाएगा। अधपकी खिचड़ी सी जीवन बन के रह जाएगा अगर आपकी रसोई के द्वारा आपने अपने मंगल को खराब कर लिया। अब रसोई के बाद हम बात करें आपके घर के अंदर टॉयलेट्स की। जैसा मैंने अभी बताया टॉयलेट तो राहु होते हैं। देखिए जब vastu के रूल्स थे, जब बुक्स थी, तब घरों में टॉयलेट नहीं होते थे। ओवर द टाइम जब vastu इवॉल्व हुआ, घर के अंदर टॉयलेट्स आए, तो टॉयलेट की एक्टिविटी डिस्पोजल की एक्टिविटी, टॉयलेट की एक्टिविटी वेस्ट को बहाने की एक्टिविटी, राहु की एक्टिविटी। तो आपके घर के अंदर के टॉयलेट होते हैं राहु। क्यों कहा जाता है टॉयलेट के दरवाजे बंद रखो, क्यों कहा जाता है टॉयलेट को साफ सुथरा रखो? क्योंकि राहु जितने सॉर्टेड रहेंगे आपके जीवन में उतना बढ़िया रहेगा। राहु जितने खराब होंगे, अचानक होने वाली दुर्घटनाएं, अचानक से होने वाली खराबियां, अचानक से होने वाला वैर विरोध, अचानक से हो जाने वाले मुकदमे, नोटिसेस, सारे राहु के अंडर आते हैं।
राहु खराब होते हैं तो इंसान लोगों को दिखना ही बंद हो जाता है, लोग वैल्यू ही नहीं देते हैं किसी को। ये केवल और केवल आपके टॉयलेट भी ये काम करवा सकते हैं। यानी अगर घर का टॉयलेट गलत दिशा में रहेगा तो ये राहु को एक्टिवेट करेगा और बदले में ये सारी खराबियां जो मैंने आपको बोली हैं वो मिलेंगी। अब राहु खराब है ना, ये बीमारी को डायग्नोज नहीं होने देता, इंसान इग्नोर करता रहता है और बीमारी तब सामने आती है जब हाथ से निकल चुकी होती है। डॉक्टर भी तुक्के लगाते रहते हैं, उस बीमारी की जड़ तक पहुंच ही नहीं पाते हैं। कहते हैं मर्ज बढ़ता गया ज्यों ज्यों दवा की। ये होता है राहु की खराबी। और ये खराबियां कहां से जनरेट हो रही हैं? घर के टॉयलेट के खराब होने की वजह से। तो देखिए किस तरह से प्लेनेट जो हैं ये आपके साथ संवाद कर रहे हैं। अब अगर घर के अंदर हम देखें, घर की चार दीवारी, चार दीवारी जो होती है इसको शनि बोला जाता है। एक ठीक ठाक सी चार दीवारी हो तो शनि अच्छे हैं, चार दीवारी इरेगुलर होगी तो ये शनि खराब हो जाएंगे। अब आपके घर का ओवरऑल स्ट्रक्चर भी शनि है। हर ग्रह जो है ना, ये घर की किसी ना किसी चीज से जुड़ा हुआ है। पुराना फर्नीचर, पुराना सामान, ये शनि है। घर के अंदर का बड़ा बड़ा सामान वो बृहस्पति है। बड़े सोफे, बड़ा बेड, ये बृहस्पति हैं। पूजा स्थान वो बृहस्पति है। आपके घर के अंदर का नॉर्थ ईस्ट एरिया वो बृहस्पति है। आपके घर की वेंटिलेशन वो भी गुरु है। तो आपके घर की वेंटिलेशन ब्लॉक रहेगी, गुरु खराब होंगे, गुरु खराब होंगे, किस्मत कनेक्शन ही नहीं मिलेगा। आप जितनी मर्जी मेहनत कर लीजिए, एवरेज से रिजल्ट आएंगे, जीवन में आगे बढ़ ही नहीं पाओगे। घर के अंदर का फर्श जो है ये केतु है। घर के जो छत के ऊपर कबाड़ रखा होता है ये राहु को खराब करता है। हर चीज आपके घर की किसी ना किसी प्लेनेट के थ्रू बोल रही है। अंदर की जो साज सज्जा है, आपके घर के अंदर का जो इंटीरियर है, ये शुक्र होता है। जितना आपने घर को कम सजाया है, इसका मतलब आपके शुक्र उतने ही औसत हैं, उतने ही एवरेज हैं। तो आप इस तरह से अपने घर को ग्रहों से जोड़ के ग्रहों की भाषा को बखूबी समझ सकते हैं। आप पास्ट में ये जान सकते हैं कि अगर आपके घर के अंदर आपने कुछ अच्छा इंटीरियर डेकोरेशन का काम किया, इसका मतलब है आपके बर्थ चार्ट के शुक्र अब आपके फेवर में ट्रिगर हो रहे हैं, आने वाले समय में ये आपके जीवन में और ऐश्वर्य लेके आएंगे। लेकिन अगर आपने अपने घर के अंदर किसी ना किसी तरह से टॉयलेट जो हैं वो खराब कर लें या टॉयलेट खराब होते चले जा रहे हैं, तो ये आपके राहु की खराबी है। आपके घर का प्लॉट मंगल है और ओवरऑल आपका घर जो पूरा कंप्लीट घर है ये शनि कहलाता है। अब किसी के बर्थ चार्ट में शनि जो है वो सही नहीं है और उस इंसान ने प्लॉट लेके उस पर घर बनाना शुरू कर दिया, तो ये खराब शनि और ट्रिगर हो जाएंगे। उस बंदे को कहा जाता है कि भैया रेडीमेड घर ले लो, बहुत सारे कष्टों से बच जाओगे, खुद कंस्ट्रक्ट मत करना नहीं तो फंस जाओगे। तो vastu जो है ये सीधे सीधे आपकी कुंडली के प्लेनेट से जुड़े हुए हैं।
दोस्तों, ये बहुत विशाल सब्जेक्ट है, इसके बारे में बोलते रहेंगे बोलते रहेंगे, ये कभी खत्म नहीं होगा। लेकिन आज अगर इन्फॉर्मेशन मैंने इससे ज़्यादा दे दी तो ये आपके लिए भी थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो जाएगा। लेकिन आने वाले सप्ताहों में मेरा ये वायदा है कि इसी संदर्भ में बहुत सारी और इन्फॉर्मेशन मैं आपके लिए लेके आ रहा हूं। लेकिन फिलहाल आज का वीडियो है यहीं तक। ये वीडियो को अप्लाई करके अपने जीवन को सुगम बनाने की कोशिश करिएगा, पक्का ये आपके लिए काम करने जा रही है। तो चलिए बहुत जल्द मिलते हैं नए टॉपिक नए विषय के साथ। अपना खूब ध्यान रखिएगा। नमस्ते।